आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो बच्चों, आज का हमारा प्रश्न है, हल कीजिए tan x बराबर ऋण करणी तीन। तो हमें प्रश्न में बोला गया है हल कीजिए, मतलब कि हमें x का व्यापक मान ज्ञात करना है। तो हम सबसे पहले चलिए प्रश्न लिख लेते हैं। हमारा प्रश्न है tan x बराबर ऋण करणी तीन। तो चूंकि हम जानते हैं कि टेन पाई बटे तीन बराबर होता है करणी तीन, तो हम करणी तीन की जगह टेन पाई बटे तीन लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा tan x बराबर ऋण टेन पाई बटे तीन। चूँकि हमें पता है कि ऋण टेन थीटा बराबर टेन ऋण थीटा के बराबर होता है, तो हम अगर ऋण को अंदर ले जाएंगे तो ये हमारा हो जाएगा tan x बराबर टेन ऋण पाई बटे तीन। चूँकि हमें x का व्यापक मान ज्ञात करना है तो हम जानते हैं कि यदि टेन थीटा बराबर टेन अल्फा हो तो थीटा बराबर होता है एन पाई धन अल्फा। तो अगर हम इन दोनों समीकरण को आपस में तुलना करें तो हमारा थीटा किसके बराबर हो जाएगा, x के बराबर हो जाएगा, और अल्फा किसके बराबर हो जाएगा, ऋण पाई बटे तीन के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा जो x का मान निकल के आएगा, x बराबर हो जाएगा हमारा एन पाई धन अल्फा की जगह हम क्या लिख देंगे, ऋण पाई बटे तीन। तो इसको हम अगर सरल कर लें तो ये हो जाएगा हमारा x बराबर एन पाई ऋण पाई बटे तीन। तो हम कह सकते हैं कि x का जो मान निकल के आएगा या x का हल निकल के आएगा, या हम इसको ऐसा भी कह सकते हैं कि x का जो व्यापक मान होगा वह एन पाई ऋण पाई बटे तीन होगा। यही हमारा क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।